हे गाइस, देखो Zomato को लेकर एक बड़ी खबर आई है जो मुझे लगता है कि सारे शेयर होल्डर्स को पता होना चाहिए, क्योंकि देखो शेयर्स किसी को पे दिया जाए, डिस्क्रिमिनेट ना किया जाए भाई, मतलब कोई भेदभाव नहीं करना चाहिए। अगर आपने स्टॉक खरीदा तो आपको महंगा देंगे, अगर किसी और ने खरीदा तो उसको सस्ता देंगे, तो ये थोड़ा गलत होता है। लेकिन आज क्या हुआ है वो यहाँ पर मैं आपको बताने की कोशिश करूँ। सबसे पहले चीज़ मैं आपको बता दूं, आज के डेट में जो 5% 6% की तेज़ी देखने को मिली है, इस तेज़ी को देखकर आप ज़्यादा खुश मत होइएगा। एक चीज़ याद रखिए, ठीक है, ज़्यादा खुश होने की जरूरत नहीं है, क्योंकि होता क्या ना, ज़्यादातर लोग फंस कैसे जाते हैं। मैं येस बैंक की कहानी सुनाऊंगा ना, आप रो पड़ोगे। यहाँ पर मैं बताता हूँ येस बैंक की कहानी क्या थी। चार सौ रुपये का स्टॉक था, चार सौ रुपये का स्टॉक था येस बैंक। जब वहाँ से गिरना स्टार्ट किया ना, जब तीन सौ रुपये पे स्टॉक आया ना, तो लोगों को लगा भाई इतनी बड़ी कंपनी सौ रुपये discount खरीद लेते हैं, खरीद लिया लोगों ने। जब वही चीज़ जब टू फिफ्टी रुपीज़ के बाजू में आया तो मैंने टू फोर्टी सेवन या फोर्टी सिक्स रुपीज़ में मैंने मना कर दिया लोगों को कि येस बैंक डूब जाएगा, यहाँ से अवॉइड हो जाइए। कुछ तो ऐसी है, क्योंकि भाई मुझे भी पता है इतनी बड़ी मजबूत शानदार कंपनी, अगर कल के डेट में रिलायंस अगर मान लेते हैं कि मान लेते हैं कि तीन हज़ार की जगह वो एक हज़ार रुपये चले जाए तो, तो ज़रूर कुछ ना कुछ ऐसा फॉल्ट होगा, क्योंकि भाई रिलायंस अगर गिर जाए तो समझो मतलब कुछ तो प्रॉब्लम होगा ना, ऐसे तो नहीं गिरेगा ना, क्योंकि भाई इतनी बड़ी कंपनी है जहाँ पर मैं आपको बता दूं कि एक बार केवल अगर आ, कोई चीज़ अनाउंस कर दिया गया तो पूरी चीज़ ऑफिशियली होती है ना, तो बिना ऑफिशियली अगर स्टॉक में ज़्यादा गिरावट हो जाए मतलब समझो कुछ तो गड़बड़ है। तो स्टॉक तो उसमें क्या हुआ कि येस बैंक फिर ढाई सौ रुपये में आ गया, तो मैंने बोला कि मत खरीदो ऐसे वैसे करके बहुत सारे लोग अगेंस्ट में चले गया, क्योंकि इतनी बड़ी अच्छी कंपनी थी। फिर क्या हुआ कि स्टॉक और नीचे आया और नीचे आया और नीचे आया, हर प्राइस पे लोगों ने खरीदना स्टार्ट कर दिया। लेकिन भाई जब भी कंपनी गिरती है ना तो उसका मतलब कौन सा लो लास्ट होगा ये बोलना मुश्किल होगा, इसलिए मैं ये नहीं, और बीच बीच में येस बैंक मैं आपको बता दूं पचास परसेंट तक भागता था, एक दिन में पचास परसेंट का प्रॉफिट, एक दिन में तीस परसेंट का प्रॉफिट। पता है लोगों को लगता था कि भाई ये कभी भी राजा बना देगा, ऐसे लोगों को फील होता था। तो Zomato में ऐसी कोई हरकत देखने को मिली तो आप मतलब मैं आपको बोलूँगा कोई जल्दबाजी मत कीजिएगा। यहाँ पर देखिए एक एक रुपए में 4.66 करोड़ शेयर बांटेगी Zomato, खबर से बदल गई। यहाँ देख सकते हो स्टॉक की चाल। तो अब भाई जब ऐसा कोई होगा 98% जब कोई भी इंसान discount कर देगा 98%, तो बचा क्या, दो रुपये बचा ना। फिर अगर 98% चला गया तो 2% बचा, तो भाई इतना करने से तो फिर कोई भी इंसान, मतलब मैं आपको बोलूँगा कि मतलब आ, क्या बोलते हैं, कोई भी इंसान खरीदेगा। बिल्कुल 98% का मतलब क्या, मतलब कंपनी ये था कि 98% महंगा मिल रहा होगा, कोई तो प्रॉब्लम होगा ना। अब एक एक रुपये में आपको देखने को मिल जाए, कोई टेंशन की बात नहीं है फिर भाई। तो मैं आपको बताऊंगा कि कंपनी के जो मैनेजमेंट है उनकी हालत ख़राब है, जिस तरीके से स्टॉक गिर रहा है, तो वो भी मतलब कुछ ना कुछ, कुछ ना कुछ बस वो लोग कुछ ऐसा काम करना चाहते हैं कि स्टॉक उनका स्टेबल हो जाए, गिरे ना भाई, क्योंकि गिरने से कंपनी का रेपुटेशन भी गिरता जा रहा है ना, लोगों का भरोसा, क्योंकि जितने इन्वेस्टर हैं वहाँ पर उनका पैसा डूबा हुआ भाई, वो अपना ऑर्डर Zomato से नहीं अब स्विगी से करना स्टार्ट कर देंगे। तो ये भी एक रेपुटेशन वाली बात होती है, उसको क्या बोलते हैं बिजनेस लैंग्वेज में, बोलते हैं गुडविल।
गुडविल, अब जब किसी कंपनी का गुडविल गिरता है तो बहुत ख़राब चीज़ होती है, ये एक इंटेंजिबल असेट होता है। अभी देखो देखो मैं आपको बता दूं, अमेजॉन, अमेजॉन से लोग क्यों सामान खरीदते हैं? क्योंकि अमेजॉन का गुडविल अच्छा है। ना ना ना, ये मत समझिएगा कि अमेजॉन सस्ते में देता है, ऐसा कुछ नहीं होता। आप लोकल में जाके खरीदिएगा, अपने घर के आजू बाजू कहीं दुकान होगा या बाजार होगा, मार्केट होगा, वहाँ जाइएगा तो वहाँ सस्ता मिलेगा और अमेजॉन में महंगा मिलेगा। क्यों? क्योंकि उसका गुडविल अच्छा है भाई। रिटर्न पॉलिसी है, एक्सचेंज पॉलिसी है, तो, कैश ऑन डिलीवरी है, और भी बहुत सारे ऐसे पॉलिसी है। लेकिन दुकान में, बगल वाले घर के दुकान में जाओ खरीद के आओ, बोलेंगे ना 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 भाई वापस नहीं होगा, झगड़ा भी करेंगे। तो ये चीज़ होती है। और अमेजोन में एक केवल बटन क्लिक कर दो, वहाँ पर सारी चीज़ें हो जाती है। इस वजह से ये लोग कुछ ना कुछ ऐसी चीज़ें कर रहे हैं ताकि इनका गुडविल बना रहे और ये अपने स्टॉक को रोकने से, गिरने से बचाना चाहते हैं बस। Zomato का जो ये ब्लिंकिट डील हुआ था ना, ये भी मतलब, ये भी इससे भी मतलब कंपनी को कोई फ़ायदा नहीं, उल्टा मतलब कंपनी को नुकसान सहना पड़ रहा है। तो ये जो डील हुआ ना, ये भी कंपनी के फेवर में नहीं है। Four thousand four hundred forty seven crore बड़ा अमाउंट होता है भाई। साफ साफ यहाँ पर आपको बताया जा रहा है, Zomato allots four point six six crore share to employee, जो उनके एम्प्लॉय वगैरह हैं एट 98% discount. तो भाई यहाँ पर इनको 98% discount मतलब समझ लीजिए। तो देखिए कंपनी अपने एम्प्लॉय को क्यों दे रही है, एक कंडीशन हो जाता है कि अगर कोई शेयर बाहर में नहीं खरीदने वाला होता ना, तो शेयर को बेचना तो है ना। अगर देख लो, मान लेते हैं कि हमारे पास 100 शेयर फालतू है, भाई 100 शेयर फालतू है, कम से कम 100 में से हम 20 तो बेच सकते हैं ना, तो इतनी ताकत तो लगा लेते हैं। देखो बोलते हैं ना कि जितना कर सकते हैं उतना ही करो, चुपचाप मत बैठो, ये वाली सिचुएशन आ जा रही है। तो कुछ तो ये अपने एम्प्लॉयज़ को देंगे, इससे क्या होगा कि भाई इनका थोड़ा बहुत जो भी स्टॉक है वो बिकेगा तो सही। आज ये सारी चीज़ें जो है राकेश झुनझुनवाला ने जो बोला था, आज ये सारी चीज़ें याद आ रही है लोगों को कि राकेश झुनझुनवाला ने पहले ही बोला था कि ये स्टॉक में कुछ प्रॉब्लम है, कुछ क्रैश देखने को मिल सकता है। राकेश झुनझुनवाला ने मतलब एक इंटरव्यू में बोला था, सब लोगों ने बोला था, लेकिन आज देखते हैं तो यह स्टॉक की हालत पूरी तरीके से सच में ख़राब हो चुकी है। ज़्यादातर तो ब्लॉक डील में, पहले डेट देख लीजिए वीडियो देखने से आप, क्योंकि जो भी दिखाता हूँ डेट देख लीजिए कि डेट देख लीजिएगा तो आपको पता चल जाएगा अपडेट है। तो भाई ज़्यादातर लोग ना माल बेच के अपना निकल रहे हैं, ब्लॉक डील, बल्क डील, तो ये सब लोग अपना माल बेच रहे हैं। कल भी मैंने आपको दिखाया था किसी ने 14 या 15 करोड़ का माल बेच दिया एक झटके में, है कि नहीं है, मैंने आपको दिखाया। तो बहुत बड़े बड़े माल वो, वो लोग बेच के निकल रहे हैं, क्योंकि उनको पता है कि भाई ये स्टॉक बहुत ज़्यादा गिर चुका है, मतलब डेढ़ सौ दो सौ रुपये जाना चाहिए था, स्टॉक चालीस रुपये में अटका हुआ है। और तो देखो अगर कोई फोर्टी रुपीज़ का स्टॉक है उसको दो सौ रुपये से अगर गिर गया है तो गिरना आसान है, यहाँ से यहाँ गिरना आसान है, लेकिन यहाँ से यहाँ जाने का मतलब कंपनी को कितने बार मल्टीप्लाई होना पड़ेगा सोच लीजिए। वन पॉइंट। दूसरा पॉइंट, स्टॉक तभी डबल होगा जब कंपनी का अर्निंग डबल होगा। तीसरा पॉइंट, दिमाग में ये चीज़ ज़रूर ढुका लीजिएगा कि कंपनी का जब तक अर्निंग डबल नहीं होगा स्टॉक नहीं भाग पाएगा, क्योंकि भाई किस दम पे भागेगा बताइए, किस दम पे भागेगा। ज़्यादातर कंपनी का जो, आ, कंपनी के पास जो है वो इंटेंजिबल असेट वगैरह हैं, टेंजेबल असेट वगैरह इनके पास फिक्स असेट वगैरह जो होते हैं ये ज़्यादा कुछ है नहीं। और जो इनका गुडविल देखा जाता है, रेपुटेशन देखा जाता है, ब्रांड के तौर पे देखा जाता है, तो वो भी अगर देखोगे तो वो भी मतलब बिल्कुल पूरी तरीके से ख़राब चल रही है। बहुत सारे लोग कमेंट भी कर रहे हैं कि भाई आप अगर Zomato जो है स्विगी के साथ मर्ज हो जाता, किसके किसके साथ मर्ज हो जाता, तो फिर इसका प्राइस चार सौ, पाँच सौ, छः सौ रुपये हो जाता। अब आप सोच लो, तो मैं आपको बोलूँगा कि एकदम से बड़ा पैसा मत लगाइएगा, मेरे हिसाब से इग्नोर करना है, क्योंकि अभी भी ये कंपनी बहुत बड़ी है। Thirty thousand, forty thousand crore का मार्केट कैप मेरे हिसाब से बहुत महंगा है। और ज़्यादातर प्रॉब्लम ये केवल सेल ऑफ की वजह से हो रहा है, लोग दबा के माल बेच रहे हैं, निकल रहे हैं यहाँ से। ये येस्टरडे वाला जो मैंने आपको बताया था, पंद्रह करोड़ का किसी ने जो है बड़ा माल बेच के निकल गया। तो ये जितने भारी भारी माल बेचेंगे तो भाई गिरेगा ना स्टॉक। और बहुत सारे लोगों का ये भी मानना है कि मतलब ये जो स्टॉक है 125% तक का रिटर्न निकाल के दे सकता है, 125% का। देखो पेटीएम का भी यही टारगेट दिया जा रहा था, जब twenty two two hundred sorry two thousand two hundred में जब था स्टॉक, तो बहुत सारे लोगों ने जब पंद्रह सौ रुपये में आ गया था तो लोगों ने टारगेट दिया था दो हज़ार का। जब फिर यही स्टॉक बारह सौ में आ गया तो बहुत सारे लोगों ने टारगेट दिया था पंद्रह सौ रुपये का। जब यही स्टॉक आठ सौ रुपये में आ गया तो बहुत सारे लोगों ने टारगेट दिया था बारह सौ रुपये। यही स्टॉक पाँच सौ में आ गया तो लोगों ने दिया हज़ार रुपये का टारगेट। तो ये अपना टारगेट मतलब मैं आपको बोलूँगा कि मतलब स्टॉक गिर रहा है इस वजह से अपना टारगेट दे रहा है, लेकिन फिर भी हर टारगेट में वो स्टॉक गिरता गया है पेटीएम। तो पेटीएम भी लॉस में है, Zomato भी लॉस में है, तो ये सारे जो भी कंपनी चल रहे हैं थोड़े लॉस मेकिंग है। और यहाँ पर देख सकते हैं अपसाइड वाले, तो कुछ लोगों का मानना पॉजिटिव है, कुछ लोगों का मानना नेगेटिव है। देखो मैं आपको इतना ही बोलूँगा कि ये कुछ लोगों के बीच में फंस के आप अपना पैसा मत लगाइएगा, आप अपना पैसा तभी लगाइएगा जब कंपनी प्रॉफिट में होगा, याद रखिएगा। अगर आप सोच रहे हो आपका पैसा यहाँ पर मल्टीप्लाई हो जाएगा, इतना का स्टॉक इतना में मिल गया, तो मैं आपको बोलूँगा अभी भी आपका आंख नहीं खुला है, जब तक आपका पैसा पूरा नहीं डूब जाएगा तब तक आपका आंख नहीं खुलेगा। देखिए ठोकर लग जाता है इंसान को, समझ जाना चाहिए, ठीक है। तो अभी भी मैं आपको बोलूँगा कि सावधानी होकर काम करें, ऐसे स्टॉक को अवॉइड करें, भले ही स्टॉक दस गुना हो जाए, हालांकि होने वाला तो है नहीं, कभी नहीं होने वाला है, अभी नहीं का मतलब तो अभी तो नहीं होने वाला है, ठीक है। और एक बार अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से कंसल्ट जरूर कर लीजिए। और अगर आप स्टॉक मार्केट में नहीं है तो अपना डीमेट अकाउंट एंजल में ओपन कर सकते हो, जहां पर आपका डीमेट अकाउंट बिल्कुल फ्री, डिलीवरी चार्जेस फ्री, केवल ट्वेंटी रुपीज़ लगता है, वो भी इंट्राडे में। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, मिनटों में जाकर अपना डीमेट अकाउंट वगैरह ओपन कर सकते हैं।